दोस्तों, एक बार फिर से हिन्दी साहित्य के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा के लिए तैयार किए जा रहे हैं, जो आपकी पाठ्य पुस्तकें जो कक्षा 11 और 12 की पाठ्य पुस्तकें हैं, उसमें से 20 महत्वपूर्ण प्रश्न प्रतिदिन मैं आपके सामने लेकर प्रस्तुत होता हूं। उनमें से आज है 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। कल मैंने आपके सामने 20 महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं रखे थे तो कुछ साथियों के कमेंट आए थे कि भारतीय काव्यशास्त्र के कुछ टॉपिक करवाने थे, तो उनमें से मैंने आपको एक वक्रोक्ति सिद्धांत या वक्रोक्ति संप्रदाय का एक महत्वपूर्ण टॉपिक करवाया था, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसके अलावा मैंने एक मोटिवेशनल वीडियो भी बनाया था जो आपको इस असमंजस की स्थिति से दूर ले जाता है कि कोचिंग की जाए या सेल्फ स्टडी की जाए, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, जहां जाकर आप आसानी से उसे देख सकते हो। ठीक है, और अब हम बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। आज के महत्वपूर्ण प्रश्न है, सबसे पहला प्रश्न है, सहसो हिल मिल चालिए नदी नाव संयोग, यह पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति है तुलसीदास की। तुलसी इस संसार में भांति भांति के लोग, सबसों हिलमिल चालिए नदी नाव संयोग। ठीक है, तो तुलसीदास है वो भक्ति काल के राम भक्ति काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि या रचनाकार है, जिनके अवधि भाषा में लिखी गई कई महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। इसके साथ साथ इन्होंने ब्रज भाषा में भी कुछ रचनाओं का लेखन किया है। अगला प्रश्न है, अब तो दादुर बोलिए हमें पूछी है कौन में, दादुर शब्द का अर्थ क्या होता है? दादुर शब्द का अर्थ क्या होता है? सॉरी, मैंने आपको पहले प्रश्न का उत्तर बता दिया यहाँ पर, अब मैं दूसरे प्रश्न से शुरू कर रहा हूँ क्योंकि मैं भूल गया था। तो इसमें से आपको एक उत्तर छांटना है कि कोयल होगा, मोर होगा, मेंढक होगा या कौवा होगा, इनमें से कौन सा उत्तर इसका सही होगा, तो आपको इसमें बताना है। अगला प्रश्न है, रहीम दास के अनुसार कौन परहित के लिए संपत्ति का संचय करते हैं? परहित के लिए संपत्ति का संचय कौन करते हैं? सज्जन लोग, दुर्जन लोग, मितव्ययी लोग या राजा? इनमें से कौन है वो परहित के लिए संपत्ति का संचय करते हैं? अगला प्रश्न है, कवि भूषण ने किसकी भुजाओं पर धरती का भार माना है? कवि भूषण है वो रीतिकाल के एक प्रतिनिधि कवि या रचनाकार थे, इनमें से किसके भार पर, सॉरी, किसकी भुजाओं पर धरती का मान इन्होंने माना है? छत्रसाल, अकबर, शेषनाग, शिवाजी।
अगला प्रश्न है, उन्मादिनी कहानी संग्रह किसका है? जैनेन्द्र कुमार, सुभद्रा कुमारी चौहान, यशपाल, नंदलाल जोशी। इनमें से किसका है? आपको उत्तर ढूंढना है। अगला प्रश्न है, जिस प्रकार सुखी होने का प्रत्येक प्राणी को अधिकार है, इसी प्रकार मुक्तांतक होने का भी। पंक्ति है वो किस पाठ से ली गई है? मजदूरी और प्रेम से, भय से, ममता कहानी से या सफल प्रजातंत्र के लिए आवश्यक बातें थी। अगला प्रश्न है, मैं और मैं नामक निबंध है वो किस संग्रह से लिया गया है? जिंदगी मुस्कुराई, माटी हो गई सोना, जिए तो ऐसे जिए, दीप जले शंख बजे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस पत्रिका का संपादन प्रेमचंद द्वारा नहीं किया गया है? प्रेमचंद जी ने इनमें से किस पत्रिका का संपादन नहीं किया था? जागरण, मर्यादा, माधुरी और ज्ञानोदय। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता की उपाधि कब दी गई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी 1930, 6 जुलाई 1944 या 2 अक्टूबर 1945। अगला प्रश्न है, नाची अचानक ही उठे बिनु पावस बन मोर, ठीक है ना, तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, विभावना अलंकार या उपमा अलंकार। अगला प्रश्न है, जहां पातशाही तहां शिवराज को, पंक्ति में आए पातशाही शब्द का आशय क्या है? शिवाजी का साम्राज्य, मुगल साम्राज्य, अंग्रेजी राज्य या खालसा भूमि। अगला प्रश्न है, नील जल में या किसी की गोर झिलमिल देह, पंक्ति में किसकी देह का चित्रण किया गया है? आकाश की, सूर्य की, प्रभात की, प्रकृति की। अगला प्रश्न है, बच्चन, हरिवंश राय बच्चन की आत्म परिचय कविता किस कविता संग्रह में संकलित है? मधु कलश, निशा निमंत्रण, एकांत संगीत, जाल समेटा। अगला प्रश्न है, सुभद्रा कुमारी चौहान के अनुसार किसका अतुलित आनंद भूला नहीं जा सकता? भूला नहीं जा सकता। जवानी का, प्रकृति का, संसार का, बचपन का। अगला प्रश्न है, गडरिये की कन्या पर्वत के शिखर पर खड़ी क्या देख रही थी? प्राकृतिक सौंदर्य, नीला आकाश, सूर्य का अस्त होना, ईश्वर के दर्शन।
अगला प्रश्न है, बाजार दर्शन निबंध में किस पर व्यंग्य किया गया है? रूढ़िवादी सोच पर, बाजारवाद की अवधारणा पर, स्वार्थी व्यक्ति पर या उपभोक्तावादी संस्कृति पर? इनमें से कौन सा उत्तर इसका सही होगा? अगला प्रश्न है, प्रजातंत्र की सफलता के लिए समाज को किसका पालन करना चाहिए? भीमराव अंबेडकर जी के अनुसार धार्मिक नियमों का, विधायिका का, नैतिक नियमों का या राजनीतिक सिद्धांतों का? अगला प्रश्न है, वह बर्फ कहीं उनके मन को खरोंच गई पंक्ति किस पाठ से ली गई है? कुछ ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण से, ठेले पर हिमालय से, यात्रा एक पावन तीर्थ की से या मैं या मैं से? अगला प्रश्न है, जनु मनु जानो मानो ये वाचक शब्द किस अलंकार में प्रयुक्त होते हैं? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा या भ्रांतिमान? अगला प्रश्न है, सोई चतुरंग संग दल लहियतु, इस पंक्ति में सेनापति किस ऋतु का वर्णन कर रहे हैं? सर्दी का, गर्मी का, वर्षा का या बसंत का? इस प्रकार से ये थे 20 महत्वपूर्ण प्रश्न और अब हम पढ़ते हैं इनके उत्तरों को। एक बार फिर से वापस जाकर देखते हैं इनको कि इनके कौन-कौन से उत्तर सही होंगे। तो पहला प्रश्न है, कोई चतुरंग संग दल लहियतु है, इस पंक्ति में सेनापति बसंत ऋतु का वर्णन कर रहे हैं, तो इसका सही उत्तर है तीन। अगला प्रश्न था, जनु मनु जानो मानो ये वाचक शब्द उत्प्रेक्षा अलंकार में प्रयुक्त होते हैं। उत्प्रेक्षा अलंकार की विशेषता होती है कि ये शब्द, इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वाक्य में। वह बर्फ कहीं उनके मन को खरोंच गई, यह पंक्ति है वो ठेले पर हिमालय नामक पाठ से ली गई है, जो धर्मवीर भारती जी का निबंध है। अगला प्रश्न है, प्रजातंत्र की सफलता के लिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार नैतिक नियमों का पालन किया जाना चाहिए। और बाजार दर्शन नामक जो निबंध है उसमें भौतिकतावादी संस्कृति पर व्यंग्य किया गया है, तो उसका चार उत्तर सही है। गरडिये की कन्या पर्वत के शिखर पर खड़ी सूर्य के अस्त होने को देख रही थी। सुभद्रा कुमारी चौहान के अनुसार अतुलित आनंद का भुला नहीं जा सकता, बचपन का जो अतुलित आनंद होता है जिसे भुलाया नहीं जा सकता है। बच्चन की कविता आत्म परिचय है वो एकांत संगीत से ली गई है। और नील जल में या किसी की गोर झिलमिल देह में, ये देह है वो सूर्य की है।
और पातशाही शब्द जो है जिसका आशय है मुगल साम्राज्य। नाची अचानक ही उठे बिनु पावस, पवास पवास नहीं सॉरी पावस, बन मोर, ठीक है ना। तो इसमें विभावना अलंकार है, बिना कारण के कार्य संपन्न होना। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस ने रंगून रेडियो से महात्मा गांधी जी के नाम एक संबोधन दिया था 6 जुलाई 1944 को, जब प्रथम बार राष्ट्रपिता शब्द का प्रयोग किया गया था। और पत्रिका, जागरण, मर्यादा, माधुरी और हंस, इनका तो ये संपादन करते हैं, ज्ञानोदय का संपादन नहीं करते हैं। मैं और मैं नामक निबंध है वो जिए तो ऐसे जिए नामक निबंध संग्रह से लिया गया है। और ये पंक्ति है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की, जिस प्रकार सुखी होने का प्रत्येक प्राणी को अधिकार है उसी प्रकार मुक्तांग तक होने का भी। तो ये पंक्ति है आचार्य शुक्ल का भय नामक निबंध है, उससे ली गई है। उन्मादिनी कहानी संग्रह है जो सुभद्रा सुभद्रा कुमारी चौहान जी का है। और कवि भूषण ने किसकी भुजाओं पर धरती का भार माना है? तो शिवाजी की भुजाओं पर धरती का भार माना है। और रहीमदास सुजान, परहित सुजान, मतलब सज्जन लोग जो होते हैं वो दूसरों के हित के लिए संपत्ति का संचय करते हैं। जिस प्रकार से सरवर और तरवर, तरवर फल नहीं खात है, सरवर पीत न पानी, ठीक है ना। और दादुर शब्द जिसका अर्थ होता है मेंढक, बरसात ऋतु में मेंढक बोलते हैं। सबसो हिलमिल चालिए नदी नाव संयोग, तो मैंने इसका उत्तर आपको पहले ही आज बता दिया था, तुलसीदास इसका उत्तर है। तो इस प्रकार से ये थे बीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।